नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों, आज मैं जो आपको एक जबरदस्त उपाय बताने जा रहा हूं, इस उपाय को यदि आपने सकारात्मक होकर के कर लिया, पूरे सच्चे मन से अगर आपने इसे कर लिया, तो आपको खुद अपने आप पर आश्चर्य होगा कि क्या मैं खुद एक इतना समृद्ध हो सकता था, क्या इतना छोटा सा उपाय अब तक मेरी आंखों से ओझल था। लेकिन दोस्तों, यकीन मानिए कि यह संभव है, क्योंकि हम जो भी उपाय करते हैं उसमें हमारी सकारात्मक ऊर्जा और हमारे आत्मविश्वास यानी कि हमारी दृढ़ इच्छा शक्ति का ही बहुत बड़ा योगदान होता है। अगर आप कोई भी उपाय पूर्ण श्रद्धा भाव से, पूरी इच्छा शक्ति के साथ और पूरे सकारात्मक मन से ध्यान पूर्वक करते हैं तो आपके वो उपाय में आपको परिणाम अवश्य देखने को मिलता है। इसीलिए दोस्तों, हम हर एक वीडियो में कहते हैं कि आप वीडियो को पूरा देखें, अंत तक देखें, ध्यान पूर्वक पूरी विधि को समझें, ताकि कोई भी छोटी से छोटी गलती भी आपके साथ ना हो। क्योंकि छोटी से छोटी गलती अगर है तो उसमें विधि में जो क्रिया है उसमें कमी आ जाती है, जिसके कारण आपको परिणाम देखने को नहीं मिलता है। इसीलिए दोस्तों, आप पूरी विधि को समझें, पूरी क्रिया को समझें और पूरे ध्यान पूर्वक इस उपाय को करें, सकारात्मक मन के साथ करें और पूर्ण इच्छा शक्ति और दृढ़ निश्चय के साथ करें। आपको परिणाम ऐसा देखने को मिलेगा कि आपको अपने आप पर विश्वास नहीं होगा। दोस्तों, बैठे बिठाए पुण्य कमाने के लिए आप इस वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर करें। क्या पता कब कौन सी वीडियो किस जरूरतमंद के काम आ जाए और आपको बैठे बिठाए पुण्य मिल जाए। इसीलिए दोस्तों, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और जितना हो सके वीडियो को शेयर अवश्य करें और कमेंट बॉक्स में जय बजरंगबली, जय माता दी, जय मां लक्ष्मी एक बार अवश्य लिख दें। दोस्तों, शास्त्रों की माने तो मनुष्य के शरीर में नाभि एक ऐसा केंद्र होता है जहां पर संपूर्ण शरीर की संरचना मौजूद होती है, संपूर्ण शरीर की शक्तियां मौजूद होती हैं। आपने देखा होगा जब भी बच्चा जन्म लेता है तो उसके इस नाभि के साथ एक नाड़ जुड़ा हुआ होता है, जिसके द्वारा उसने 9 महीने तक पोषण प्राप्त किया था। और जब भी इसे काटा जाता है तो उस बच्चे में एक भय की प्रवृत्ति उत्पन्न हो जाती है, क्योंकि दोस्तों हर प्रकार की शक्तियों को संजोए हुए होता है ये नाड़ और आपकी नाभि। इसीलिए दोस्तों, इस नाभि पर ऐसे तंत्र मंत्र के हजारों ऐसी क्रियाएं हैं जिसे किया जा सकता है, जिससे बुरे और अच्छे दोनों ही प्रकार के परिणाम लिए जा सकते हैं। इसीलिए आज की वीडियो में हम आपको केवल वो बताएंगे जिसे करने से आप अपने जीवन में सकारात्मक परिणाम को देख सकते हैं। कहा जाता है कि नाभि की सही युति के साथ यदि कोई ध्यान आदि किया जाए तो आपको अनेकों अनेक सिद्धियों की प्राप्ति भी हो सकती है। आपने देखा होगा कि पुराने समय में ऋषि मुनि अपनी कमर को सीधी करके, अपनी नाभि को आगे करके और वस्त्रों को वहां से हटा करके ही सिद्धि प्राप्त किया करते थे, तपस्या करते थे, जिससे कि उन्हें शक्तियां व सिद्धि प्राप्त हो सके। क्योंकि दोस्तों, ये नाभि ही है जिसके द्वारा आपके अंदर सभी प्रकार की शक्तियां समाहित होती हैं।
दोस्तों, कहा जाता है कि केवल नाभि पर ध्यान एकाग्रित करने से ही अनेकों शक्तियां प्राप्त की जा सकती हैं। आपने श्री हरि विष्णु की तस्वीर को तो देखा ही होगा, उनकी नाभि से एक कमल का फूल है, को उसके ऊपर ब्रह्मा जी विराजमान है। कहा जाता है कि श्री हरि भगवान विष्णु की नाभि से ही भगवान श्री ब्रह्मा जी ने अवतरण किया था। कभी सोचा है आपने कि नाभि से ही क्यों? क्योंकि दोस्तों, नाभि पूरे जीवन का एक आधार स्तंभ होता है। नाभि में उन शक्तियों का वास है जहां पर आपके जीवन की सच्चाई छिपी है। आपने देखा होगा कि जब भी आप सोते समय नाभि पर सरसों का तेल डालते हैं या कोई भी चीज डालते हैं तो नाभि उसे अपने अंदर खींच लेती है। जब भी कभी त्वचा संबंधी समस्या होती है तो बहुत से लोग कहते हैं नाभि में सरसों का तेल लगाइए। नाभि में जब सरसों का तेल डालते हैं तो उसे अपनी ओर अवशोषित कर लेती है और जितनी भी त्वचा पर खुश्की या फिर त्वचा संबंधी रोग होते हैं उनमें आराम मिलने लगता है। त्वचा में एक चमक आने लगती है, आप एक स्वस्थ जीवन जीने लगते हैं। इसी प्रकार से दोस्तों, नाभि में अलग-अलग चीजों का इस्तेमाल करने से अलग-अलग परिणाम आते हैं। इन सभी के बारे में हम आपको कभी और किसी अन्य वीडियो में बताएंगे, लेकिन आज हम आपको एक ऐसी वीडियो के बारे में बता रहे हैं, एक ऐसे उपाय के बारे में बता रहे हैं जिसमें अगर आप नाभि पर उंगली रखकर ये शब्द बोल देते हैं तो आपके जीवन ही बदल जाता है। बस दोस्तों, आप बस एक बार कमेंट बॉक्स में जय बजरंग बली अवश्य लिख दें और वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। और अगर अभी तक आपने हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप पहले से सब्सक्राइब अवश्य कर लें, क्योंकि हम हर रोज लाते रहते हैं ऐसे ही जबरदस्त वीडियो, जबरदस्त उपाय जिनसे आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और जी सकते हैं एक सुखमय जीवन। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बता रहे हैं कि नाभि पर आप ऐसा कौन सा उपाय करें कि आपका भाग्य चमक उठे। दोस्तों, इस उपाय के लिए आपको क्या करना है, आप जब भी रात्रि में सोने के लिए जाते हैं तब आपको अपने हाथ मुंह आदि धो करके अपने बिस्तर पर लेट जाना है। लेट जाने के बाद अपनी अनामिका उंगली, यानी कि जो छोटी उंगली है उसके साथ वाली जो बड़ी उंगली है, सबसे बड़ी उंगली जो होती है, उस उंगली को, यानी छोटी उंगली के सबसे छोटी उंगली के साथ वाली उंगली जो बड़ी है, उस उंगली के ऊपर आपको थोड़ी सी हल्दी लगाकर अपनी नाभि में रख लेना है। जी हाँ दोस्तों, और जब भी आप इस उपाय को करें तो आप एक बात का अवश्य ध्यान रखें कि आपका पूरा ध्यान आपकी नाभि के ऊपर ही एकाग्रित होना चाहिए, वरना इस उपाय का कोई भी फल आपको प्राप्त नहीं होगा। आप इस उंगली पर थोड़ी सी हल्दी लगाकर आप अपनी नाभि में रख लीजिए और अपनी नाभि में रखे हुए ही गायत्री मंत्र का जाप करें। ओम भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। और ये पूरा एक बार हो जाने के बाद आपको बोलना है श्रीम श्रीम श्रीम। जी हाँ दोस्तों, आपको तीन बार श्रीम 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 जरूर बोलना है। ये एक बीज मंत्र है जो कि आपको गायत्री मंत्र के साथ लगाकर बोलने से आपके भाग्य में चार चांद लग जाते हैं।
पाँच बार, ग्यारह बार, एक सौ आठ बार, जितनी भी देर आप इसे कर सकते हैं उतना ही ज्यादा करिए, क्योंकि उतनी ज्यादा शक्ति आपके अंदर प्रबल होती जाएगी। यह भी एक प्रकार की सिद्धि है जो कि आपको प्राप्त हो जाती है और आपके भाग्य को सदैव ही चमकाने लगती है। हर प्रकार की धन माया आपके कदमों में लौटने लगती है। जो भी आपकी भविष्य को लेकर के चिंता होती है दूर हो जाती है और जो भी आप धन, सुख, समृद्धि, कामयाबी हासिल करना चाहते हैं वे प्राप्त हो जाती है। बल्कि अपने लिए ही नहीं, अगर आप अपने बच्चों के लिए कामयाबी या बच्चों की शादी आदि के लिए भी चिंताग्रस्त है, हर प्रकार की चिंता दूर हो जाती है। जहां भी आप जाते हैं और निडर हो जाते हैं और हर प्रकार के कामों में आपको सफलता प्राप्त होने लगती है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में केवल इतना ही। कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए दे में इजाजत, धन्यवाद। कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। जय बजरंगबली, जय सूर्यदेव, जय मां लक्ष्मी, जय माता दी।